लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे? कैफ थ्री ही पढ़ेंगे। क्या उसमें जी? Issue of shares and distribution of profit chapter है हमारा लेक्चर 23 कंसेप्ट जो हमने पढ़ना है वो है prospectus, purpose and types of prospectus, approval, publication and availability. यानी प्रोस्पेक्टस के इर्द गिर्द हमारी आज की डिस्कशन सारी घूमेगी। हमने इससे पहले क्या पढ़ लिया? हमने मेमोरेंडम में शेयर कैपिटल क्लास के बारे में स्टडी किया, शेयर कैपिटल की कितनी टाइप्स होती हैं, फिर शेयर की टाइप्स, फिर शेयर के साथ राइट्स कौन-कौन से अटैच होते हैं, लाइबिलिटीज़ क्या होती हैं, क्या उन राइट्स को वेरी किया जा सकता है, किन सर्कमस्टांसेस में वेरी किया जा सकता है और इस वेरिएशन की रिवर्सल कैसे हो सकती है, ये हमने कंसेप्ट स्टडी कर लिया। अब हम ये स्टडी करने जा रहे हैं कि जब हमने शेयर्स इशू करने हैं जनरल पब्लिक को और बदले में उनसे उनकी सारी उम्र की जमा पूंजी अपने पास कंपनी के अंदर कलेक्ट करनी है, क्यों? ताकि हम उसे इन्वेस्ट करें और जो प्रॉफिट है डिविडेंड की शक्ल में उन्हें दे, उन्हें भी फायदा हो। तो ये जो हमने लोगों से जनरल पब्लिक से पैसा इकट्ठा करना है, इसका प्रोसीजर क्या होगा और ये पैसा इकट्ठा करने के लिए सबसे अहम डॉक्यूमेंट्स क्या प्रिपेयर होती है, वो है प्रॉस्पेक्टस। आज के लेक्चर में हम प्रॉस्पेक्टस के बारे में स्टडी करेंगे, होता क्या है, इसके अंदर क्या इंफॉर्मेशन इंक्लूड की जाती है, इसमें क्या ऐसी खास बात है कि रेगुलेटर्स के लिए सबसे अहम डॉक्यूमेंट जो है वो हमारे सिलेबस की हद तक प्रॉस्पेक्टस बनी होती है। कंपनी इनकॉर्पोरेट करने के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे अहम डॉक्यूमेंट मेमोरेंडम और आर्टिकल्स ही हैं। लेकिन याद रखिए, चूंकि प्रॉस्पेक्टस के जरिए से जनरल पब्लिक से पैसा इकट्ठा किया जाता है, जनरल पब्लिक की आम आवाम की सारी उम्र की जमा पूंजी एक तरह से वो कंपनी को दे देते हैं, तो ये डिसीजन गलत नहीं होना चाहिए। इसीलिए रेगुलेटर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉस्पेक्टस मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। इसका मतलब क्या है कि सबसे ज्यादा रेगुलेशंस हमारे लॉ में जिस डॉक्यूमेंट के बारे में है वो ये प्रॉस्पेक्टस ही है। और इसकी रीजन पीछे बैक एंड पे क्या है, क्योंकि इसके थ्रू जनरल पब्लिक का पैसा कलेक्ट करती है कंपनी, ऐसा ना उधर पैसा कलेक्ट करे और फिर भाग जाए। तो इसीलिए प्रॉस्पेक्टस को समझना और फिर प्रॉस्पेक्टस के जरिए से कैसे शेयर इशू करके तो कलेक्शन वगैरह की जाती है, उस सारे प्रोसीजर को हम डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में। आज का लेक्चर दो हिस्सों में समझ लीजिए, इसके दो पार्ट हैं। एक पार्ट में हम प्रॉस्पेक्टस की जनरल डिस्कशन करेंगे, क्या होता है इसमें, किस तरह की इंफॉर्मेशन इंक्लूड की जाती है वगैरह वगैरह। और दूसरे पार्ट में हम प्रोसीजर डिस्कस करेंगे कि आपने जब शेयर इशू करने हैं, जनरल पब्लिक से पैसे कलेक्ट करने हैं, तो इसका प्रोसीजर क्या होगा, स्टेप बाय स्टेप, स्टेप और ये प्रोसीजर, प्रोसीजर आसान है, स्टेप बाय स्टेप याद रखें, जो भी चीज़ होती है वो लॉजिकल सीक्वेंस में चल रही होती है, उसे पढ़ना और समझना आसान होता है। उसमें चु-, कुछ रिक्वायरमेंट ज़्यादा है लेकिन है वो कंसेप्ट ईजी। तो स्टार्ट करते हैं पहले प्रॉस्पेक्टस से। प्रॉस्पेक्टस है क्या?
प्रॉस्पेक्टस की डेफिनेशन में दोनों चीजें बताता है। जो प्रॉस्पेक्टस की ऑफिशियल डेफिनेशन लिखी हुई ना बुक में भी और, अ, लॉ में भी, उसमें दोनों चीजें क्या कि प्रॉस्पेक्टस क्या है और क्या चीज प्रॉस्पेक्टस में शामिल नहीं है। कहता है प्रॉस्पेक्टस हर वो डॉक्यूमेंट है, उसे डॉक्यूमेंट का नाम जो नोटिस कह लें आप, उसे पेपर कह लें, कुछ भी कह लें, हर वो डॉक्यूमेंट जिसके जरिए से आप ऑफर करते हैं। क्या ऑफर करते हैं? सिक्योरिटीज। सिक्योरिटीज ऑफर करते हैं। किसको ऑफर करते हैं? जनरल पब्लिक को, उसे प्रॉस्पेक्टस कहते हैं। हर वो डॉक्यूमेंट जो आप जिसके थ्रू जनरल पब्लिक को ऑफर करते हैं सिक्योरिटीज ऑफ द कंपनी, उसे प्रॉस्पेक्टस कहते हैं। हर वो डॉक्यूमेंट जिसके जरिए आप जनरल पब्लिक से पैसा मांगते हैं, आप कहते हैं जनरल पब्लिक को हमारे शेयर्स ले लो, हमारे डिबेंचर ले लो और हमें बदले में पैसे दे दो, हर वो डॉक्यूमेंट जिसमें आप ये इन्विटेशन देते हैं उस डॉक्यूमेंट को प्रॉस्पेक्टस कहते हैं। और यहाँ पे फिर बता दूं, लफ्ज़ सिक्योरिटी और सिक्योरिटीज में फ़र्क है। सिक्योरिटी का मतलब जमानत पे कोई चीज़ देना, यह मर्केंटाइल लॉ में ज़्यादा पढ़ेंगे। सिक्योरिटीज का मतलब है शेयर्स एंड डिबेंचर्स, ये कंपनी लॉ में ज़्यादा पढ़ते हैं आप। लेकिन चूंकि मैंने मर्केंटाइल लॉ भी पढ़ाना है, वो भी मेरी टेंशन है, तो अभी इसलिए उसका कंसेप्ट बिल्ड कर रहा हूँ। सिक्योरिटी और सिक्योरिटीज प्लूरल फॉर्म में फ़र्क है। वापिस आते हैं, प्रॉस्पेक्टस क्या? हर डॉक्यूमेंट जिसके जरिए से आप सिक्योरिटीज ऑफर करते हैं जनरल पब्लिक को। अच्छा, इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं सिक्योरिटीज जनरल पब्लिक को नहीं कर रहा ऑफर, फ्रेंड्स एंड फैमिली को कर रहा हूं, तो फिर प्रॉस्पेक्टस नहीं चलेगा, फिर प्रॉस्पेक्टस नहीं बनेगा, क्योंकि प्रॉस्पेक्टस की डेफिनेशन में है कि जब जनरल पब्लिक को सिक्योरिटीज ऑफर करनी है तो जो आप डॉक्यूमेंट इशू करते हैं वो प्रॉस्पेक्टस कहलाता है। बहरहाल आगे चल के देखते हैं कि क्या वाकई फ्रेंड्स एंड फैमिली को भी अगर शेयर इशू करने हो तो प्रॉस्पेक्टस इशू होगा कि नहीं होगा, आगे चल के देखेंगे। अभी सिर्फ मैंने आपको अपना आइडिया बताया, जो मैं भी सही हो मैं भी गलत हो। आगे प्रॉस्पेक्टस क्या नहीं है, कहता है अगर बैंक्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन यानी बैंक्स और non banking financial companies, banks और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, ये लोग जनरल पब्लिक को इनविटेशन इशू करें ना कि आओ हमारे बैंक में पैसे जमा करवाओ, ये प्रॉस्पेक्टस नहीं होगा, इसके ऊपर प्रॉस्पेक्टस की कंडीशन नहीं लगेगी। क्यों भला? क्योंकि जनरल पब्लिक से पैसे इकट्ठे करना बैंक्स का और दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का रूटीन का डे टू डे का काम है। आप देखिए तकरीबन हर वीक अखबार में एडवर्टीजमेंट आई होती है कि जी हबीब बैंक की तरफ से है, कभी मिज़ान बैंक की तरफ से है, जी जमा करवाएं, रिश्ता भरोसे का, पता नहीं क्या क्या, उस तरह की चीज़ें। तो वो बैंक की तरफ से जो एडवर्टीजमेंट आई याद रखें उसे प्रॉस्पेक्टस नहीं कहेंगे, उसे खास तौर पे लॉ ने एक्सेप्शन दे दी, एक्सक्लूड कर दिया प्रॉस्पेक्टस की डेफिनेशन से। क्यों? क्योंकि प्रॉस्पेक्टस इशू करने के लिए बहुत सी रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स है जो पूरी करनी पड़ती है। बैंक का तो day to day regular nature का बिजनेस है। अगर बैंक्स जो इनविटेशन कॉल करते हैं ना डिपॉजिटर से, होल्डर से, वो उस इनविटेशन को भी हम प्रॉस्पेक्टस ही अज्यूम कर लेते तो बैंक के लिए डेली बेसिस पे बहुत ज्यादा लीगल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करना नामुमकिन होता। इसीलिए लॉ ने कहा, अब देखिए सिंपल, हमने पूछा लॉ से प्रॉस्पेक्टस क्या है, उसने कहा हर वो डॉक्यूमेंट जो कोई कंपनी इशू करेगी जनरल पब्लिक को, किस लिए? उनसे पैसे इकट्ठे करने के लिए, ताकि अपने शेयर डिबेंचर इशू करके उनसे पैसे इकट्ठे किए जाए, उन्हें प्रॉस्पेक्टस कहते हैं। हमने कहा अच्छा बात समझ आ गई, अगर किसी कंपनी ने शेयर इशू करने हैं, वो ऐलान करती है कि जिस बंदे ने शेयर खरीदने हैं वो आके शेयर खरीद ले हमसे, वो प्रॉस्पेक्टस होगा। लॉ ने कहा बिल्कुल ठीक। हमने कहा अच्छा बैंक भी अगर ऐलान करे कि हमारे पाँच साल के डिपॉजिट अकाउंट में पैसे जमा करवाएं, वो भी प्रॉस्पेक्टस होगा। लॉ ने कहा वो प्रॉस्पेक्टस नहीं है, क्योंकि बैंक का रूटीन नेचर का काम है डिपॉजिट पर एक्सेप्ट करना। तो ये हमें क्लियर हो गया प्रॉस्पेक्टस क्या है क्या नहीं। इन शॉर्ट, लंबी चौड़ी कहानी छोड़े, दो हरफी बात, कंसेप्ट केस स्टडी सॉल्व करने के लिए। प्रॉस्पेक्टस क्या है? जनरल पब्लिक को जब भी आप इनवाइट करेंगे शेयर या डिबेंचर खरीदने के लिए, तो जो भी इनविटेशन होगी उसे प्रॉस्पेक्टस कहेंगे। ठीक है, प्रॉस्पेक्टस का पर्पस क्या है? इसका मकसद है एक कम, पब्लिक कंपनी ऑफर करती है अपनी सिक्योरिटीज जनरल पब्लिक को। ये तकरीबन डेफिनेशन वाली बात ही रिपीट हो रही है। प्रॉस्पेक्टस का पर्पस क्या है? जनरल पब्लिक से इनविटेशन लेना शेयर या डिबेंचर को इशू करने के लिए, कि कंपनी कहती है मैं शेयर या डिबेंचर इशू करना चाहती हूँ, जो खरीदना चाहते हैं हमें अपनी एप्लीकेशन दे, इनविटेशन दे। लेकिन याद रखिए प्रॉस्पेक्टस पब्लिक कंपनी इशू कर सकती, प्राइवेट कंपनी इशू नहीं करेगी, प्राइवेट कंपनी इशू नहीं करेगी प्रॉस्पेक्टस। रीजन बताइए क्यों नहीं करेगी भला? क्योंकि उसके आर्टिकल्स में पाबंदी लगी हुई है, वो जनरल पब्लिक को इनवाइट कर ही नहीं सकती। तो प्रॉस्पेक्टस सिर्फ पब्लिक कंपनी इशू करेगी। और आगे सुने, पब्लिक कंपनी के पास भी दो ऑप्शंस हैं। पहली ऑप्शन प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए से शेयर इशू कर ले, दूसरी ऑप्शन जनरल पब्लिक को शेयर इशू की जाए। यानी प्राइवेट कंपनी के पास एक ही ऑप्शन है, क्या? प्राइवेट प्लेसमेंट, यानी फ्रेंड एंड फैमिली के थ्रू। पब्लिक कंपनी के पास दो ऑप्शन है, प्राइवेट प्लेसमेंट भी है, जनरल पब्लिक भी है। अगर पब्लिक कंपनी जनरल पब्लिक को शेयर इशू करना चाह रही है फिर प्रॉस्पेक्टस इशू होगा। अगर पब्लिक कंपनी प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए से शेयर इशू करना चाह रही है फिर प्रॉस्पेक्टस इशू नहीं होगा। फिर कंपनी रजिस्ट्रार को एक डॉक्यूमेंट जमा करवाती है, statement in lieu of prospectus, वो फाइल करती है रजिस्ट्रार को। फिर सुन लीजिए, फिर समझ लीजिए, कंपनीज की दो बड़ी टाइप्स हैं, private company, public company. Public company general public को भी शेयर सिक्योरिटीज इशू कर सकती है, प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए से भी इशू कर सकती है। अगर पब्लिक कंपनी जनरल पब्लिक को सिक्योरिटीज इशू करती है, इनवाइट करती है, तो वो क्या इशू करेगी? प्रॉस्पेक्टस। अगर जनरल पब्लिक, अगर पब्लिक कंपनी जनरल पब्लिक को नहीं, फ्रेंड्स एंड फैमिली को प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए से सिक्योरिटीज इशू करती है, तो वो क्या करेगी? एक स्टेटमेंट फाइल करेगी रजिस्ट्रार को, statement in lieu of prospectus. Prospectus और statement in lieu of prospectus में फर्क है। प्रॉस्पेक्टस पब्लिक कंपनी तब इशू करती है जब जनरल पब्लिक को इशू करना हो। Statement in lieu of prospectus जब प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए से शेयर इशू करने हो। और प्राइवेट कंपनी कोई भी चीज इशू नहीं करती, फाइल ना प्रॉस्पेक्टस ना statement in lieu of prospectus. Private company simple private placement के जरिए से शेयर इशू करती है और उसने स्टेटमेंट ल्यू ऑफ प्रॉस्पेक्टस भी फाइल नहीं करनी होती। तो ये जहन में रखिएगा, प्राइवेट कंपनी सिर्फ private placement, public company general public को भी इशू कर सकती है, प्राइवेट प्लेसमेंट को भी। जनरल पब्लिक को करेगी प्रॉस्पेक्टस, प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए से करेगी statement in lieu of prospectus. खत्म कहानी है पर्पस वाली। तो यहाँ पे यही बता रहा है कि अगर पब्लिक कंपनी ने प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए से शेयर इशू किए फिर प्रॉस्पेक्टस रिक्वायर्ड नहीं है, क्योंकि जो भी इंफॉर्मेशन प्रॉस्पेक्टस में देनी है वो जबानी कलामी बता देंगे फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स को। टाइमिंग, कब इशू किया जा सकता है प्रॉस्पेक्टस? कंपनी की इनकॉर्पोरेशन के बाद कभी भी इशू किया जा सकता है। इनकॉर्पोरेशन से पहले नहीं इशू किया जा सकता, उस वक्त तो कंपनी एग्जिस्ट नहीं करती। इनकॉर्पोरेशन के बाद, आफ्टर इनकॉर्पोरेशन कभी भी प्रॉस्पेक्टस इशू किया जा सकता है। अच्छा, certificate of commencement of business याद है आपको? एक सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन होता था, उसके बाद एक certificate of commencement of business obtain करना था पब्लिक कंपनी ने, ये एक लेक्चर में बताया था। इ-, इस चैप्टर में मजीद आएगा आगे चल के, फिर डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा ये सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट बिजनेस वाला। लेकिन याद रखें, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पहले बनता है, वो अलग चीज है, वो हर कंपनी के लिए रिक्वायर्ड है। Certificate of commencement of business सिर्फ पब्लिक कंपनी के लिए रिक्वायर्ड है, ये बाद में बनता है। तो कंपनी प्रॉस्पेक्टस कभी भी इशू कर सकती है, लेकिन कब? इनकॉर्पोरेशन के बाद, पहले नहीं। हाँ, certificate of commencement of business लेने से पहले भी प्रॉस्पेक्टस इशू किया जा सकता है, बाद में भी। Certificate of commencement of business जरूरी नहीं है, सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन जरूरी है प्रॉस्पेक्टस इशू करने के लिए। तो प्रॉस्पेक्टस इशू किया जा सकता है after incorporation, even before obtaining certificate of commencement of business. और ये याद रखिए, इसका एक एक्सपायरी पीरियड होता है प्रॉस्पेक्टस का, वैलिडिटी पीरियड होता है।
मेमोरेंडम और आर्टिकल्स का कोई वैलिडिटी पीरियड नहीं होता, ये जब तक कंपनी जिंदा है तब तक वैलिड है, लेकिन प्रॉस्पेक्टस एक सर्टन टाइम के लिए वैलिड होता है। जब वो अप्रूवल के पास, अप्रूवल के लिए जाता है ना एसईसीपी के पास, एसईसीपी अप्रूव करता है तो उसके पास इसका वैलिडिटी पीरियड होता है 60 डेज। 60 डे, 60 डेज के बाद ये एक्सपायर हो जाता है, इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं रहती। हाँ, मजीद पीरियड के लिए एक्सटेंड करवा सकते हैं, वो हम पढ़ेंगे, लेकिन नॉर्मली वैलिडिटी पीरियड क्या है प्रॉस्पेक्टस का? 60 डेज। कमीशन की अप्रूवल के बाद 60 दिन तक ये वैलिड रहता है, उसके बाद इसका स्टेटस खत्म। नेक्स्ट कंसेप्ट हमारा कंटेंट्स ऑफ प्रॉस्पेक्टस। प्रॉस्पेक्टस के कंटेंट्स में क्या क्या चीजें शामिल हैं? प्रॉस्पेक्टस में शामिल क्या होता है? हमने मेमोरेंडम के कंटेंट्स पढ़े थे ना, बताइए जरा मेमोरेंडम के कंटेंट्स क्या है, मेमोरेंडम की क्लासेस में क्या क्या शामिल होता है? मैं बताता हूँ। Name, registered office clause, liability clause, share capital clause, और कौन सी क्लास थी? एसोसिएशन एंड सब्सक्रिप्शन क्लास, और कौन सी थी भूल गया मैं। नेम, रजिस्टर्ड ऑफिस, भैया कौन सी क्लास थी और? नेम, हाँ, principal line of business clause, शाबाश, principal line of business clause. तो कब मेमोरेंडम के कंटेंट्स तो मुझे हमें याद हो गए, प्रॉस्पेक्टस के भी कुछ कंटेंट्स बिल्कुल लॉ, क्योंकि देखिए ये वो डॉक्यूमेंट है जिसकी बेस पे सारी दुनिया ने, सारे पाकिस्तान में लोगों ने इन्वेस्टमेंट करनी है, तो इसलिए प्रॉस्पेक्टस में हर उस रेलिवेंट इंफॉर्मेशन का होना जरूरी है जो इन्वेस्टर के डिसीजन के लिए अहम है। फॉर एग्जाम्पल, अब ये रूल क्या है, प्रॉस्पेक्टस के कंटेंट्स में क्या क्या चीजें शामिल होगी? प्रॉस्पेक्टस में हर वो इंफॉर्मेशन होगी जो रेलिवेंट है इन्वेस्टमेंट के डिसीजन के लिए। फॉर एग्जाम्पल इंफॉर्मेशन क्या, अब एग्जाम्पल बताई जा रही है डायरेक्टर्स के पर्टिकुलर्स कि कंपनी कौन लोग चला रहे हैं, ताकि आप देख लें क्या उनकी कोई गुडविल है। और एसईसीपी ने क्या कहा, पिछले कई सालों के अर्निंग्स यानी प्रॉफिट बताओ, ताकि इन्वेस्टर्स को पता चले कि कंपनी अच्छी कंपनी है कि बुरी कंपनी। अच्छी कंपनी वो होती है जिसे पिछले कई सालों में प्रॉफिट हो, बुरी कंपनी वो है जिसे पिछले कई सालों में लॉसेज हो रहे हो। तो पिछले सालों के प्रॉफिट या लॉस बताओ, डायरेक्टर्स के नाम बताओ और रिस्क फैक्टर बताओ। यानी ये एक टिपिकल लाइन होती है कि लाजमी नहीं, इसमें इस तरह की बात लिखी होती है, लाजमी नहीं कि कंपनी के अगले सालों का रिजल्ट पिछले सालों के मुताबिक आए, इसलिए आप बड़ी एहतियात के साथ इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट कीजिए। जिस तरह आपने देखा होगा बाज़ औक़ात मेडिसिन की जब एडवर्टीजमेंट आती है ना टीवी पे, आपने देखा होगा एड में एक वो जल्दी जल्दी बोलते हैं कि डॉक्टर की हदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें, तबीयत ज़्यादा ख़राब होने की की सूरत में डॉक्टर से रुजू करें, कुछ इस तरह की बात। ये उनका रिस्क फैक्टर है। उसी तरह जब प्रॉस्पेक्टस इशू किया जाता है तो ये सारी इंफॉर्मेशन दी जाती है, लेकिन उसके बाद एंड में एक रिस्क फैक्टर लाइन लिखी जाती है कि भाईजान हो सकता है पास्ट में रिजल्ट कुछ हो रहा है, फ्यूचर के रिजल्ट कुछ हो रहा हो, आप अपनी तरफ से, आ, बाद में लॉस भी हो सकता है, गारंटी कोई नहीं है। ये है कंटेंट्स ऑफ प्रॉस्पेक्टस। ये सिर्फ आपको मैंने दो तीन एग्जाम्पल्स दी हैं, पहले हमारे सिलेबस में हुआ करते थे ये पच्चीस आइटम्स बनती थी, अब हमारे सिलेबस से निकल गई, शुक्र है। अब सिर्फ आपको आइडिया देने के लिए कि प्रॉस्पेक्टस में अहम इंफॉर्मेशन इंक्लूड की जाती है, दो तीन एग्जाम्पल दी जाती है। अच्छा, ये कंसेप्ट यहाँ पे खत्म हो गया कंटेंट्स ऑफ प्रोस्पेक्टस, लेकिन आप जरा अपनी कॉमन सेंस से बताएं, क्योंकि मैंने इसको आगे एक और कंसेप्ट के साथ जोड़ना है। क्या ऐसा हो सकता है कि कंपनी के डायरेक्टर्स इस इंफॉर्मेशन को प्रेजेंट करने में डंडी मार दें? वो हो सकता है अर्निंग पर शेयर जो, जो पिछले सालों की अर्निंग या प्रॉफिट है उसको गलत रिपोर्ट कर दे। वो हो सकता है इस इंफॉर्मेशन में कहे हमने फ्रांस से एक मशीनरी इंपोर्ट की है जो कि टू हंड्रेड मिलियन डॉलर की है, हालांकि असल में टू हंड्रेड मिलियन रुपीस की हो, और डायरेक्टर ने यह कहा हो कि जब कोई पूछेगा तो कह देंगे गलती से डॉलर रुपीस हो गए। क्या ये प्रॉस्पेक्टस की इंफॉर्मेशन में डायरेक्टर जानबूझ के या अनजाने में कुछ गलती कर सकते हैं? इसका जवाब है यस, कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ अगर ये डॉक्यूमेंट गलत हो गई ना, तो जो जिन लोगों की सारी ज़िंदगी की जमा पूंजी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो उनका डिसीजन गलत, उनकी इन्वेस्टमेंट डूब, डूबने का खतरा है। तो इसीलिए क्या जब ये डायरेक्टर खुद बताइए, क्या जब डायरेक्टर ये इंफॉर्मेशन प्रिपेयर कर लें उसके बाद फौरन जनरल पब्लिक को इशू कर दें कि पहले कुछ रेगुलेटर को सबमिट करवा के उनसे अप्रूवल लें? इसका जवाब है बिल्कुल, पहले रेगुलेटर से के पास सबमिट करवा के उनसे अप्रूवल लें। और खुद सोचें वो रेगुलेटर कौन सा रेगुलेटर हो सकता है ऐसे से, लेकिन वो बहरहाल अभी हम नहीं पढ़ेंगे, आगे चलते हैं। मल्टीपल, ये एक यूनिक सिचुएशन है, multiple offers within prescribed time, multiple offers within prescribed time. फर्ज कीजिए कंपनी पाकिस्तान में लोड शेडिंग का मसला है, कंपनी अपना पावर प्लांट लगाना चाहती है, उसके लिए फैसला किया सौ मिलियन चाहिए। कंपनी क्या करेगी? जनरल पब्लिक से अगर पैसे इकट्ठे करने हैं, आप सिंपल कहेंगे सर कंपनी प्रॉस्पेक्टस इशू करे, सौ मिलियन इकट्ठा करे। मैंने कहा बिल्कुल ठीक, आसान। लेकिन समटाइम ऐसा होता है प्रोजेक्ट जो होते हैं ना वो ऐसे नहीं होता कि सौ मिलियन डाला और कल तैयार है प्रोजेक्ट, ऐसे नहीं होता। उन्हें प्रैक्टिकली सोचिए, उनके ऊपर टाइम लगता है, बाज़ औक़ात हो सकता है एक साल लग जाए।
और इस एक साल में भी ऐसे नहीं होगा कि सारे के सारा सौ मिलियन स्टार्ट में लग जाएगा। हो सकता है बीस मिलियन स्टार्ट में लगे, चालीस मिलियन चार महीने बाद लगे, फिर उसके बाद बीस मिलियन आठ महीने बाद और फिर बीस मिलियन दस महीने बाद। इस तरह पीरियोडिकली पैसे लगते खर्च होते हैं। आप देखिए, आप कोई घर बनाते हैं उसमें भी इसी तरह होता है, सारी चीजें, हर सामान आप स्टार्ट में नहीं ला के उधर रख देते, बल्कि जैसे जैसे कंस्ट्रक्शन होती है पैसे पैसे साथ पैसे साथ साथ लगते हैं, सारे पैसे शुरू में नहीं लगते। आप खुद बताइए, अगर कंपनी को चाहिए सौ मिलियन और फर्ज कीजिए हर महीने महीने के बाद दस दस मिलियन चाहिए, फर्ज कीजिए, तो क्या कंपनी सौ का सौ मिलियन शुरू में ही शेयर होल्डर से ले ले या कि दस दस मिलियन करके कलेक्ट करे? इसका जवाब है दस दस मिलियन करके कलेक्ट करे। क्यों? क्योंकि अगर इन्वेस्टर सौ मिलियन शुरू में, जो बंदा पैसे दे देता है ना, तो जैसे ही पैसे देता है अगले दिन से डिविडेंड का इंतजार शुरू कर देता है। तो जिस बंदे ने पैसे लगाए होंगे ना सौ मिलियन, वो इंतजार कर रहे होंगे हमें अगले महीने से ही डिविडेंड मिलना शुरू हो जाए, हालांकि अभी तो प्रोजेक्ट पूरा नहीं हुआ। तो कंपनी ये चाहती है कि बजाय ये कि लोगों से सौ मिलियन इकट्ठा करें, दस मिलियन लगाए, नब्बे मिलियन वेस्ट में पड़ा रहे, हम जैसे जैसे पैसों की जरूरत है वैसे वैसे कलेक्शन करते जाते हैं लोगों से, ताकि हमारे ऊपर भी जिम्मेदारी कम हो डिविडेंड देने की। इस मकसद, अच्छा अब यहां पे आप पहुंच गए। अब मुझे ये बताएं, अगर कंपनी ने अगले एक साल के अंदर दस दस मिलियन करके दस दफा पैसे इकट्ठे करने हैं, तो क्या कंपनी हर दफा एक प्रॉस्पेक्टस इशू करे और एक साल में दस प्रॉस्पेक्टस? कंपनी का तो पूरा साल प्रॉस्पेक्टस बनाने में गुजर जाएगा, उन्होंने प्रोजेक्ट कब चलाना है? हाँ, इस सिचुएशन को कहते हैं। ये सारी सिचुएशन बताने का मकसद आपको ये टर्म समझाना था, multiple offers within prescribed time, यानी एक साल के अंदर जब कंपनी ने दस दफा शेयर इशू करने हो तो क्या करे? तो हर दफा प्रॉस्पेक्टस इशू नहीं किया जाता, बल्कि एक प्रॉस्पेक्टस बनाया जाता है स्टैंडर्ड, जिसे कहते हैं शेल्फ प्रॉस्पेक्टस। ये शेल्फ प्रॉस्पेक्टस में सारे ये बनता ये सारा आम प्रॉस्पेक्टस की तरह, फर्क सिर्फ ये है कि इसका जो वैलिडिटी पीरियड है वो आम प्रॉस्पेक्टस की तरह 60 डेज नहीं होता, बल्कि ज्यादा होता है जितने टाइम के अंदर आपने मल्टीपल इश्यूज करने हैं। जैसे हमारी एग्जांपल में हमने एक साल के अंदर 10 मल्टीपल इश्यूज करने हैं, तो इस शेल्फ प्रॉस्पेक्टस का वैलिडिटी पीरियड क्या होगा?
एक साल। ये शेल्फ प्रॉस्पेक्टस एक साल। और याद रखें, जब आपने एक दफा शेल्फ प्रॉस्पेक्टस इशू कर दिया, उसके बाद दस मिलियन आ गया, अगली दफा फिर दस मिलियन कलेक्ट करना है, दोबारा शेल्फ प्रॉस्पेक्टस इशू करने की, प्रूव कराने की जरूरत नहीं है। आपने अपनी वेबसाइट पे रखा होगा, लोगों से कहेंगे उधर ही जाके पढ़ लें, दोबारा प्रॉस्पेक्टस इशू करने की जरूरत नहीं। Third time, fourth time, fifth, six, seven, eight, nine, tenth time, एक दफा शेल्फ प्रॉस्पेक्टस बना लिया, बस वो काफी है। बाद में सब्सिक्वेंट हर इशू के लिए अलहदा से प्रॉस्पेक्टस बनाने की जरूरत नहीं होती। यह है शेल्फ प्रॉस्पेक्टस का कंसेप्ट कि जब आपने किसी प्रेस्क्राइब्ड पीरियड के अंदर बहुत दफा इश्यूज करने हो तो शेल्फ प्रॉस्पेक्टस बना दीजिए, वो ज्यादा अरसे के लिए मुअस्सर रहता है। हाँ, इसमें बाज़ औक़ात ऐसा हो सकता है कि कोई इंफॉर्मेशन चेंज हो जाए, जैसे तीन दफ़ा इशू हो गया, तीन इशू हो गए, फोर्थ इशू में डायरेक्टर्स की कोई डायरेक्टर नया आ गया, पुराना छोड़ के चला गया, यानी प्रॉस्पेक्टस की इंफॉर्मेशन चेंज हो सकती है। तो फिर क्या करना चाहिए? वही जो आई कैप करता है। आई कैप क्या करता है मुझे ये बताइए। आई कैप ने आपका फर्ज कीजिए बिजनेस लॉ, इस सेशन में तो नहीं है वैसे, लेकिन पिछले दो सेशन पहले था, बिजनेस लॉ की बुक इशू की, उसके बाद उसके दो चैप्टर में रिवीजन आई, उस, उस बुक में जो दो चैप्टर थे उनमें रिवीजन आई। बताइए आई कैप ने क्या किया होगा? आई कैप ने वो सारी बुक रिवाइज करके दोबारा इशू की होगी कि सिर्फ उन दो चैप्टर का सप्लीमेंट इशू कर दिया था? सप्लीमेंट, यही आई कैप की आदत है, आई कैप यही करता है। सप्लीमेंट का कंसेप्ट ही यही है कि जब मेन बुक में कोई चैप्टर रिवाइज हो जाए ना, तो बजाय ये कि पूरी बुक को रिवाइज कर दो, आई कैप सिर्फ वो एक दो चैप्टर का सप्लीमेंट इशू कर देता है कि बाकी चैप्टर उसमें से पढ़ना, ये चैप्टर सप्लीमेंट में से पढ़ना। तो इसी तरह शेल्फ प्रॉस्पेक्टस इशू किया उसका एक साल के लिए, छह महीने बाद अगर उस इंफॉर्मेशन में चेंज आ गया तो क्या करें? दोबारा शेल्फ प्रॉस्पेक्टस बना के इशू करें, क्या करें? सप्लीमेंट कर दें प्रॉस्पेक्टस। सप्लीमेंट में क्या होगा? वही इंफॉर्मेशन जो अपडेट होगी या जो चेंज होगी सिर्फ वही होगी। बी ए क्लियर हो गया। अब आते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अगले हिस्से की तरफ, procedure for issuance of prospectus. ये मेरा फेवरेट है। ये प्रोसीजर आसान, प्रोसीजर आसान होते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव करके आपने कंसेप्ट को समझना होता है, एक स्टेप से दूसरा स्टेप लिंक्ड होता है, तो ये लॉजिकल सीक्वेंस में होते हैं।
सीखने क्या जा रहे हैं हम भला? कि अगर डायरेक्टर्स ने शेयर इशू करने हैं, पब्लिक कंपनी के डायरेक्टर्स ने जनरल पब्लिक को शेयर इशू करने हैं, उसका प्रोसीजर क्या होगा? ये ब्रीफली प्रोसीजर मैं आपको स्टार्ट में बता चुका जब इस चैप्टर का स्टार्ट का पहला लेक्चर था, लेकिन यहाँ पे अब हम इसको डिटेल में स्टडी करेंगे। स्टडी क्या करने जा रहे हैं फिर सुन लीजिए, क्योंकि मेन कंसेप्ट क्या सीखने जा रहे हैं ये क्लियर होगा ना तो अगले पॉइंट्स भी समझ आएंगे। वरना स्टूडेंट क्या कहता है, रट्टा सारा लग जाता है, स्टूडेंट से पूछा रट्टा किस चीज का लगाया सर ये नहीं पता, लेकिन छह पॉइंट सारे याद है। नहीं नहीं नहीं, कंसेप्चुअली कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग ज्यादा अहम है। पहले ये देखिए सीखने क्या जा रहे हैं, हम सीखने जा रहे हैं प्रोसीजर। किस चीज का प्रोसीजर? प्रॉस्पेक्टस के इशू होने का प्रोसीजर। और बेसिकली प्रॉस्पेक्टस किस पर्पस के लिए इशू किया जाता है? शेयर इशू करने के लिए। तो आप यूं भी कह सकते हैं पर procedure for issuance of prospectus या procedure for issuance of shares एक ही बात है, क्योंकि प्रॉस्पेक्टस होता ही इसी मकसद के लिए है कि शेयर इशू किया जाए। तो क्या करना है? Step by step, step by step. Step number one, board of directors अपनी मीटिंग में फैसला करेंगे कि हमने शेयर्स इशू करने हैं जनरल पब्लिक को। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर डिसाइड करेंगे to issue shares to general public, यानी पहले बोर्ड ऑफ डायरेक्टर फैसला करेंगे, शेयर होल्डर फैसला नहीं करेंगे कि हमने further share issue, business board director ने चलाना, शेयर होल्डर ने थोड़ा चलाना है। बताइए जरा, ये कंसेप्ट हमने कहां पढ़ा था कि डायरेक्टर्स के पास ये पावर है कि वो शेयर इशू कर सकते हैं? Chapter 13 power and duties of director में। आगे चल, अच्छा डायरेक्टर ने फैसला कर लिया कि हमने प्रॉस्पेक्टस इशू करना है, शेयर इशू करने हैं, ठीक है। अच्छा मैं यहां पे फर्ज कर रहा हूं क्योंकि पब्लिक कंपनी हो सकता है लिस्टेड भी हो अनलिस्टेड भी हो, ठीक है। लिस्टेड कंपनी तो डायरेक्ट प्रॉस्पेक्टस इशू करके शेयर इशू कर देती है, अनलिस्टेड कंपनी को प्रॉस्पेक्टस के साथ साथ स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन भी करवानी होती है। तो अनलिस्टेड की एग्जांपल मैं लेके चल रहा हूं ताकि जहां पे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टिंग वाली बात है वो भी हम डिस्कस कर लें। अगर लिस्टेड कंपनी का प्रोसीजर होगा तो उसमें भी सारी बातें सेम होगी, सिवाय ये कि स्टॉक एक्सचेंज को अप्लाई करना है हमने लिस्टिंग के लिए, उसके अलावा बाकी सारी बातें सेम होगी। तो मैं एग्जाम्पल क्या ले रहा हूं, अनलिस्टेड कंपनी है और वो अपनी जिंदगी की पहली इनकॉर्पोरेशन के बाद पहली दफा शेयर जनरल पब्लिक को इशू करने जा रही है, क्योंकि ये एरिया मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव है, इसमें सारी ऑप्शंस कवर हो जाती हैं। बाद में कुछ ना कुछ स्टेप कम ही परफॉर्म होते हैं सब्सिक्वेंट इश्यूज के केस में, ज्यादा नहीं। तो ये हमारी एग्जाम्पल क्या होगी, अनलिस्टेड कंपनी पहली दफा जनरल पब्लिक को शेयर इशू करने जा रही है, उसके डायरेक्टर्स ने फैसला कर लिया, हाँ जी भाईजान जनरल पब्लिक को शेयर इशू करना है, ठीक है जी कीजिए। अब क्या करना है, प्रॉस्पेक्टस बनाना है, प्रॉस्पेक्टस बनाना है। अच्छा प्रॉस्पेक्टस बनाना है और इस प्रॉस्पेक्टस में नेसेसरी इंफॉर्मेशन इंक्लूड करनी है, जो भी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताई, प्रीवियस ईयर की अर्निंग, नेम ऑफ डायरेक्टर, और भी कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो कि यूजर्स के लिए अहम हो। अच्छा, इस प्रॉस्पेक्टस को बनाने के कौन लोग बनाएंगे? जाहिर है डायरेक्टर्स बनाएंगे, और कौन बनाएंगे? लेकिन डायरेक्टर्स कुछ एक्सपर्ट को भी इन्वॉल्व कर सकते हैं अगर ज़रूरत पड़े। जैसे फर्ज कीजिए डायरेक्टर ने ये लिखना है प्रॉस्पेक्टस में, भाईजान हमारी माल रोड पे एक प्रॉपर्टी है, उसकी वैल्यू है 150 मिलियन। तो ये 150 मिलियन डायरेक्टर्स को ख्वाब आया 150 मिलियन उस प्रॉपर्टी की वैल्यू? नहीं, ख्वाब नहीं आया होगा, उनको किसी ना किसी प्रॉपर्टी डीलर ने, वैल्यूअर ने बताया होगा। तो इसका मतलब है इस प्रॉस्पेक्टस की प्रिपरेशन में डायरेक्टर्स के साथ साथ कुछ एक्सपर्ट लोग भी इन्वॉल्व किए जा सकते हैं जरूरत पड़ने पे। जैसे मैंने आपको प्रॉपर्टी वैल्यूएशन की एग्जांपल दी, बाज़ औक़ात इंजीनियर्स को भी इन्वॉल्व किया जाता है। इंजीनियर को किस लिए? सर ये प्रॉपर्टी है, ये सॉरी ये मशीनरी है, जरा इसकी बताइए इसकी प्रोडक्शन कितनी होगी ताकि हम प्रॉस्पेक्टस में लिख सके हमारे पास एक ऐसी मशीनरी है जो एक दिन में 2000 यूनिट प्रोड्यूस करती है। तो दूसरे नंबर पे प्रॉस्पेक्टस प्रिपेयर किया जाएगा जिसमें नेसेसरी इंफॉर्मेशन होगी। इसमें ज्यादातर इंफॉर्मेशन डायरेक्टर ही प्रिपेयर करेंगे, लेकिन कुछ इंफॉर्मेशन ऐसी भी होगी जो कोई ना कोई एक्सपर्ट प्रिपेयर करके इंक्लूड करता है। तो ये एक्सपर्ट वाला पॉइंट जहन में रखिएगा, मैंने आगे चल के इसको किसी दूसरे पॉइंट से लिंक करना है। प्रॉस्पेक्टस बन गया, अब क्या करें? क्या जनरल पब्लिक को इशू कर दें? नहीं नहीं, खबरदार, जनरल पब्लिक को इशू नहीं करना। भाई क्यों नहीं करना? इसलिए कि पहले कमीशन से अप्रूवल तो ले लो, कमीशन से अप्रूवल तो ले लो। अच्छा, कमीशन इसमें बड़ी अजीब बात करता है, है कमीशन भी पूरा साइंसदान। वो कहता है मेरे पास अप्रूवल के लिए आओ, अप्रूवल के बगैर तुम्हें इजाजत नहीं है जनरल पब्लिक को प्रॉस्पेक्टस इशू करने की। लेकिन साथ में यह भी कहता है, कहता है भाई मैं अप्रूव करूंगा, मैं उसको चेक नहीं करूंगा। हमने कहा भाई इसका क्या मतलब हुआ अप्रूव करूंगा चेक? उसने कहा इसका मतलब ये हुआ आप मेरे पास प्रॉस्पेक्टस लेके आएंगे ना, मैं मोटी मोटी सारी चीजें देखूंगा कि ठीक है कि नहीं, और फिर साइन करके अप्रूव कर दूंगा कि जनरल पब्लिक को इशू करे और बदले में पैसे लेके शेयर इशू कर दे। लेकिन अगर कल कला को मेरे अप्रूव किए हुए प्रॉस्पेक्टस में कोई गलती निकल आई, अब मेरी जिम्मेदारी कोई नहीं है, मेरी जिम्मेदारी कोई नहीं है। ठीक है, ये, ये है अप्रूवल का, अप्रूवल का मतलब समझिएगा।
फिर एक्सपर्ट ने कहा, सर ये तो बड़ी अच्छी बात है, इसका मतलब यह हुआ अगर हम भी प्रॉस्पेक्टस में कोई इंफॉर्मेशन इंक्लूड करते हैं और बाद में गलती निकल आती है, बाद में साबित होता है वो इंफॉर्मेशन गलत है, हमारी भी जिम्मेदारी कोई नहीं। डायरेक्टर ने कहा सर ये तो बहुत अच्छी बात है, इसका मतलब है हम भी ये समझे कि हम प्रॉस्पेक्टस प्रिपेयर करते हैं, अगर इसमें कोई गलती हुई, कल को गलती सामने आई, हमारी भी जिम्मेदारी कोई नहीं। कमीशन ने कहा सोचना भी ना, सोचना भी, रेगुलेटर मैं हूं, मैं अपने आप को तो रिलीफ दे सकता हूं कि कल को अगर प्रॉस्पेक्टस में कोई मिसस्टेटमेंट नजर आई, सामने आई, तो मैंने प्रॉस्पेक्टस प्रूव किया होगा, लेकिन मेरी जिम्मेदारी कोई नहीं। अपने आप को, तुम लोगों को नहीं भैया, तुम लोगों ने अगर प्रॉस्पेक्टस में कोई डंडी मारी या इवन अनजाने में भी गलती की, तुम लोगों को सजा मिलेगी, तुमने उनका नुकसान पूरा करना होगा जिन लोगों का नुकसान हुआ है। अगर अनजाने में गलती की तो सिर्फ सिविल लायबिलिटी होगी, नुकसान पूरा करो। अगर जानबूझ के तुमने धोखाधड़ी की ना लोगों के साथ, जानबूझ के प्रॉस्पेक्टस में गलत इंफॉर्मेशन डाली, तो फिर सिविल लायबिलिटी के साथ क्रिमिनल लायबिलिटी भी, यानी तुम लोगों की जायदाद भी क्या कहते हैं कुर्क हो जाएगी, अ, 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 जायदाद भी जब्त कर ली जाएगी और जेल भी होगी। यानी याद रखिए, अगर प्रॉस्पेक्टस इशू होने के बाद उसमें कोई मिसस्टेटमेंट नजर आती है, सामने आती है, कमीशन की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। डायरेक्टर और एक्सपर्ट यानी जिन जिन लोगों ने प्रॉस्पेक्टस प्रिपेयर किया है उनकी जिम्मेदारी होगी। ये पॉइंट जहन में रखिएगा, ये आगे चल के लिंक करवाऊंगा। अच्छा, कमीशन को हमने कहा लो भाईजान प्रॉस्पेक्टस अप्रूव करो। कमीशन ने कहा अच्छा मुझे ना नॉर्मली, अ, कोई 20-22 दिन चाहिए होते हैं, 21 दिन चाहिए होते हैं मुझे प्रॉस्पेक्टस को चेक करने के लिए। सौ डेढ़ सौ सौ का प्रॉस्पेक्टस होता है, मैं फारिग थोड़ी बैठा होता हूँ प्रॉस्पेक्टस। इसलिए जब तुमने इशू करना हो ना, उससे 21 दिन पहले, 21 दिन का मार्जिन रख के मेरे पास प्रॉस्पेक्टस लेके आना। ये ना हो आज मुझे प्रॉस्पेक्टस फाइल करो और कहो सर हमने कल इशू करना है, जरा आज की रात लगा के इसको पढ़ के हमें कल अप्रूव कर दें। कमीशन कहता है ना, मुझे 21 दिन का तुमने टाइम देना है कम अज कम। इसलिए अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं ना कि आपने प्रॉस्पेक्टस इशू करना है 25 अप्रैल को, तो आपको मेरे पास आना चाहिए, अ, तकरीबन 3-4 अप्रैल को। 3-4 अप्रैल को मेरे पास आइए, 21 दिन का टाइम मैं रहूंगा, ये तकरीबन 21 दिन के बाद आपको अप्रूवल दे दूंगा। हाँ, जब मैं अप्रूवल दे दूं उसके बाद चाहे आप अगले ही दिन प्रॉस्पेक्टस इशू करें, वो पाबंदी नहीं है, लेकिन मुझे लाके कि मैं रातों रात काम नहीं करता, 21 दिन चाहिए मुझे, ये जहन में रखिएगा। हमने कमीशन को अप्लाई करना है जब डायरेक्टर्स ने, तो प्रपोज्ड डेट ऑफ पब्लिकेशन से, यानी जिस दिन इरादा है कि हमने प्रॉस्पेक्टस इशू करेंगे, अखबार में इश्तिहार देंगे, छापेंगे, उस दिन से 21 दिन पहले, 21 दिन का मार्जिन रख के कमीशन को जमा करवाना है। हाँ, लेकिन कुछ एक्सेप्शन ऐसी हैं जिनमें आप अगर शेयर इशू करेंगे ना, कमीशन की अप्रूवल की जरूरत नहीं है। कुछ केसेस ऐसे भी हैं, बताइए वो केस आपको बताऊं क्या ना, कौन से केस वाला, जिनमें प्रॉस्पेक्टस, जिनमें शेयर तो इशू होंगे लोगों को, शेयर तो इशू होंगे लोगों को, पब्लिक कंपनी कर रही होगी, लेकिन उसके लिए कमीशन की अप्रूवल की जरूरत नहीं होगी। वो कौन से केसेस हैं? ये केसेस। और इनमें एक और बता, बात बता दूं, किताब में क्या लिखा हुआ है, ये वो केसेस हैं जिनमें कमीशन की अप्रूवल की जरूरत नहीं है। मैं इसमें इजाफा कर रहा हूं, ये वो केसेस हैं जिनमें कमीशन की अप्रूवल की जरूरत नहीं है, और कमीशन की अप्रूवल दूर की बात, इन केसेस में प्रॉस्पेक्टस इशू करने की भी जरूरत नहीं है। इन केसेस में प्रॉस्पेक्टस भी नहीं बनता, प्रॉस्पेक्टस नहीं बनता तो जाहिर है कमीशन की अप्रूवल की भी जरूरत नहीं है। वो कौन से केसेस हैं जब शेयर तो इशू होंगे, कमीशन की अप्रूवल नहीं होगी। पब्लिक कंपनी, पब्लिक कंपनी क्या करेगी, शेयर इशू करेगी, लेकिन कमीशन की अप्रूवल नहीं होगी। पहला प्राइवेट प्लेसमेंट, पब्लिक कंपनी जब प्राइवेट प्लेसमेंट के जरिए शेयर इशू करेगी, जाहिर है प्रॉस्पेक्टस नहीं बनाती, प्रॉस्पेक्टस नहीं बनाती तो कमीशन की अप्रूवल की भी जरूरत नहीं है। पब्लिक कंपनी जब एग्जिस्टिंग मेंबर्स को शेयर ऑफर करेगी या अपने एम्प्लॉइज को शेयर ऑफर करेगी तो प्रॉस्पेक्टस इशू नहीं करेगी, प्रॉस्पेक्टस इशू नहीं करेगी तो कमीशन के अप्रूवल की भी जरूरत नहीं है। और ये आपको लिंक करवा दूं, उससे पहले मैंने कंसेप्ट आपको बताया था राइट्स ऑफ शेयर होल्डर में राइट इशू और बोनस इशू, ये बेसिकली जो है ना, ये, ये, ये ऑफर टू एग्जिस्टिंग मेंबर, जब एग्जिस्टिंग मेंबर्स को शेयर ऑफर किए जाए वो राइट इशू है, और बोनस इशू, बोनस शेयर, दोनों केसेस में राइट इशू ऑफ शेयर्स हो या बोनस इशू ऑफ शेयर्स हो, दोनों केसेस में शेयर इशू होते हैं, प्रॉस्पेक्टस इशू नहीं होता, कमीशन की अप्रूवल नहीं चाहिए होती है। इसी तरह कुछ कंपनीज अपने एम्प्लॉइज को भी शेयर इशू करती हैं। एक जमाने में वो एक था, वो शायद वो भुट्टो साहब के जमाने में, अ, कि, अ, मजदूर नहीं मालकान, कुछ इस तरह का नारा था, और उसमें ये होता ये था कि जो कंपनी के पुराने वर्कर्स होते थे उन्हें शेयर इशू करके कंपनी के मालकान में, अ, बिठा दिया जाता था कि भाई इनके खून पसीने की कमाई है। इसलिए समटाइम कुछ कंपनीज क्या करती हैं, अपने, अपने एम्प्लॉइज को रिटेन रखने के लिए, अपने एम्प्लॉइज को ज्यादा से ज्यादा काम करने पे कन्विंस करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए वो कुछ शेयर्स एम्प्लॉय को इशू कर देती हैं। ठीक है, लेकिन आपने ज्यादा खुश नहीं होना क्योंकि ये हर एम्प्लॉय के लिए नहीं होता, ये सीनियर मोस्ट एम्प्लॉय और नॉर्मली डायरेक्टर्स वगैरह को ये ऑप्शन दी जाती है।
तो, तो इन एम्प्लॉयज को शेयर इशू करने हैं, एग्जिस्टिंग मेंबर्स को राइट इशू करना है, बोनस इशू करना है, प्राइवेट प्लेसमेंट करनी है, इन सारे केसेस में प्रॉस्पेक्टस नहीं इशू होता, कमीशन के अप्रूवल की भी जरूरत नहीं होती। फिर अगर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान शेयर इशू करेगा उसके लिए भी प्रॉस्पेक्टस की जरूरत नहीं, ये स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के एक्ट में लिखा, उन्होंने एक्सेप्शन दे दी। और अगर कोई कंपनी डिविडेंड, ये आपको बात बताई, डिविडेंड के तौर पे अपनी सब्सिडरी कंपनी के शेयर्स दे देती है, ये था डिविडेंड इन काइंड, आपको याद है? डिविडेंड कैश भी पेमेंट हो सकते हैं, काइंड में भी। काइंड का मतलब क्या है कि आप शेयर होल्डर को पैसे देने के बजाय उसे शेयर्स दे दें। अगर आप उसे अपनी ही कंपनी के शेयर्स देंगे शेयर होल्डर को, वो बोनस शेयर कहलाता है। अगर आप उसे अपनी किसी और सब्सिडरी कंपनी के शेयर्स आपने खरीदे हुए हैं, उसके शेयर डिविडेंड के तौर पे वो भी दे सकते हैं, और उसके लिए भी प्रॉस्पेक्टस इशू करने की जरूरत नहीं, क्योंकि जनरल पब्लिक को थोड़ा ही दे रहे हैं, वो सिर्फ आप अपने मेंबर्स को दे रहे हैं डिविडेंड के तौर पे। तो ये एक दो तीन चार पांच छह केसेस हैं जब कोई पब्लिक कंपनी शेयर तो इशू करती है लेकिन प्रॉस्पेक्टस इशू नहीं करती, इसीलिए कमीशन की अप्रूवल की भी जरूरत नहीं। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन आ जाए ना कि वो कौन से केसेस हैं जब शेयर इशू करने के लिए कमीशन की अप्रूवल की जरूरत नहीं है, तो आपने ये छाप देने। आगे चलते हैं। अच्छा जी, कमीशन के बाद हमारा केस ऐसा था, फर्स्ट टाइम इशू कर रहे हैं तो हमें कमीशन की अप्रूवल की जरूरत है। हमने डिसाइड किया था, अ, पच्चीस अप्रैल को इशू करने हैं, हमने दो अप्रैल को एहतियातन कमीशन को जाके सबमिट करवा दिया अपना प्रॉस्पेक्टस। कमीशन ने हमें फर्ज कीजिए कि बीस अप्रैल को कहा कि सर प्रॉस्पेक्टस आपका अप्रूव हो गया, ले जाइए। हम बीस अप्रैल को प्रॉस्पेक्टस ले, मार्जिन इक्कीस दिन का था, लेकिन ज़ाहिर है कमीशन के पास टाइम है तो उसने जल्दी काम कर दिया। जैसे आई कैप के पास इस दफा टाइम था, उसने आपका रिजल्ट जल्दी अनाउंस कर दिया, ठीक, कोई मसला नहीं, कमीशन भी जल्दी अप्रूवल दे सकते, दे दिया उसने, उसने बीस तारीख को अप्रूवल दे दी। अब हम क्या करें, अब हमने पब्लिश करना है प्रॉस्पेक्टस को। क्या करना है, पब्लिश। ये लफ्ज जरा गौर कीजिएगा, पब्लिश करना है। इसे पब्लिश भी कहते हैं, इसे इश्यू भी कहते हैं। Publish of prospectus, issue of prospectus एक ही चीज है। हमने प्रॉस्पेक्टस को इश्यू करना है कहां, अखबार में। किस अखबार में? डेली न्यूज़पेपर, जिसकी nation wide circulation, wide circulation हो, डेली न्यूज़पेपर हो, वीकली नहीं। एक वो हफ्ता में आता है अखबार जहां, हफ्ते वाला, हफ्ते वाला, उसमें नहीं, वीकली जंग में, पाकिस्तान में, नए वक्त में, मशरिक में, और जो जो अखबार है। डेली न्यूज़पेपर, एक उर्दू न्यूज़पेपर और एक इंग्लिश, डॉन में भी छुपा देना है, नए वक्त में तो छुपाना है, डॉन में भी छुपा देना।
फुल फॉर्म में या अब्रिज फॉर्म में। चाहे तो अखबार में फुल फॉर्म में भी छपा सकते हैं, अब्रिज फॉर्म में भी। याद रखें, अखबार में जो प्रॉस्पेक्टस होता है ना प्रैक्टिकली वो अब्रिज फॉर्म में ही होता है। प्रॉस्पेक्टस आप देखें डेढ़ दो सौ सफ़ों का होता है, अखबार के इतने सफ़े नहीं होते। तो अखबार में छोटा छोटा करके उसके दो सफ़ों के अंदर बड़ी मुश्किल से उसकी समरी, प्रॉस्पेक्टस की समरी फिट कर दी जाती है। तो प्रॉस्पेक्टस इश्यू जरूर किया जाता है, लॉ ने इजाजत दी है, लॉ को पता है कि अखबार में इतनी जगह नहीं होती नॉर्मली, इसलिए लॉ ने कहा जब आप प्रॉस्पेक्टस पब्लिश करवाओ ना अखबार में, तो आपने इन फुल और अब्रिज फॉर्म में दोनों इजाजत दे दी। नॉर्मली अब्रिज फॉर्म में, अब्रिज मीन समरी फॉर्म में प्रॉस्पेक्टस इशू किया जाता है जब न्यूज़पेपर में दिया जाता है। न्यूज़पेपर के अलावा जिन जगहों पे हमने प्रॉस्पेक्टस डालना है ना, वो फुल फॉर्म में डालते हैं, न्यूज़पेपर में समरी डालते हैं। अच्छा, 20 अप्रैल को कमीशन ने अप्रूव किया था, हमने प्रॉस्पेक्टस कब इशू करना है? 20 अप्रैल के बाद। 20 अप्रैल से पहले नहीं कर सकते, 20 अप्रैल या उसके बाद कर सकते हैं। कब तक? 60 डेज ऑफ अप्रूवल। आपको बताया था प्रॉस्पेक्टस का वैलिडिटी पीरियड होता है 60 डेज। हाँ, अगर 60 डेज गुजर जाए, आप कमीशन के पास अप्लाई करके पीरियड को एक्सटेंड कर सकते हैं। 60 डेज से ज्यादा पीरियड, मतलब 60 डेज गुजर गए, अभी प्रॉस्पेक्टस किसी वजह से इशू नहीं कर सके, क्यों? लॉकडाउन था सर, कैसे करते? ठीक है, एसईसीपी क्या किया, लो 60 दिन के लिए और टाइम एक्सटेंड किया, जाओ अब कमीशन एक्सटेंड कर सकता है टाइम पीरियड। और अगर सेल्फ रजिस्ट्रेशन हो तो आपको पता है सेल्फ रजिस्ट्रेशन एक प्रेस्क्राइब्ड पीरियड के लिए होती है, एक साल के लिए फॉर एग्जांपल, 6 महीने के लिए, 1.5 साल के लिए। तो सेल्फ प्रॉस्पेक्टस भी लॉन्गर पीरियड के लिए हो सकता है और एक्सटेंशन भी ली जा सकती है। एग्जाम में हमसे पूछ सकता है कि validity period of a prospectus is 60 days, नीचे आगे लिखेगा state exceptions to this rule. तो हमें पता होना चाहिए दो एक्सेप्शन है, क्या? एक, कमीशन के पास जाके एक्सटेंशन ले सकते हैं, एक्सटेंशन भी एक्सेप्शन ही हो गई, और दूसरा शेल्फ प्रॉस्पेक्टस का पीरियड लॉन्गर हो सकता है 60 डेज। अच्छा, हमने 20 अप्रैल था, हमने क्या किया, हमने 15 मई को इशू कर दिया प्रॉस्पेक्टस। 15 मई को, 15 मई को अखबार में छप गया, और अखबार के साथ साथ लॉ ये कहता है आपने कुछ और जगहों पे भी प्रॉस्पेक्टस की कॉपी अवेलेबल करनी है, सफिशिएंट कॉपीज अवेलेबल करनी है हमने।
फ्री ऑफ कॉस्ट। कहां? इन जगहों पे। किन जगहों पे? इन जगहों पे। किन जगहों पे? क्या करना है इन जगहों पे? प्रॉस्पेक्टस की कॉपी अवेलेबल करनी है, पैसे लेके के फ्री, फ्री। किन जगहों पे? इसका मतलब है अगर कोई बंदा हमारे प्रॉस्पेक्टस पढ़ना चाहता है, सबसे पहले अखबार, अखबार तो घर घर जाता है, लेकिन अखबार से उसे हो सकता है कंप्लीट इंफॉर्मेशन ना मिले। क्यों? क्योंकि अब ब्रिज फॉर्म में था अखबार में। फिर वो क्या करे? फिर वो इन जगहों से कंप्लीट प्रॉस्पेक्टस ले ले। किन जगहों से? कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस से, और कहां से? स्टॉक एक्सचेंज से, और कहां से? जहां पे लिस्टिंग के लिए रजिस्ट्रेशन करवाई, अप्लाई किया हुआ, बैंकर से, बैंक, जिन बैंक्स में एप्लीकेशन जमा करवानी है वहां पे भी फॉर्म, जैसे हज दरखास्तें कहां पे, जिन बैंकों में जमा करवानी होती है वहां से आप ले भी सकते हैं। Share registrar, independent share registrar याद है? लिस्टेड कंपनी का इंडिपेंडेंट शेयर रजिस्ट्रार होता है। मैंने चैप्टर 13 का आखिरी कंसेप्ट था। तो उस शेयर रजिस्ट्रार के पास भी, बैलेटर, ज्यादा जब एप्लीकेशन आ जाए तो उसने कुरानदाजी करनी होती है। क्रेडिट रेटिंग एजेंसी याद कर लीजिए, क्या रटा लगाएं बस, और आगे जाने की जरूरत नहीं। क्रेडिट रेटिंग एजेंसी, आपने मुझे पूछना भी नहीं है क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्या होता है, रटा लगाना है बस। और कंपनी की वेबसाइट पे भी, न्यूज़पेपर के बाद मोस्ट कन्वीनियंट वे किसी भी प्रॉस्पेक्टस को हासिल करने के लिए है उसकी वेबसाइट। चलिए, इन ये याद रख लीजिए, एग्जाम में पूछ सकता है कि बताओ प्रॉस्पेक्टस कौन से वाले अखबार में पब्लिश करवाते हैं, उर्दू के इंग्लिश दोनों में। और ये भी पूछ सकता है किन जगहों पे प्रॉस्पेक्टस अवेलेबल करना है। हमने 15 मई को अखबार में भी छपवा दिया और इन जगहों पे भी अवेलेबल कर दिया। अब क्वेश्चन ये है, प्रॉस्पेक्टस जब इशू हुआ उसके बाद इन्वेस्टर ने प्रॉस्पेक्टस को पढ़ना है और उसके बाद एप्लीकेशन के साथ पैसे जमा करवाने शुरू कर देने हैं। सर हम शेयर खरीदने चाहते हैं, हम शेयर खरीदने चाहते हैं, ऐसे ही होगा। हमें एप्लीकेशन के पैसे कब वसूल करने चाहिए? क्वेश्चन ये है। लॉ ने एक टाइम पीरियड बताया, लॉ ने कहा आप डिसाइड करें, कोई से 2 3 4 दिन कुछ भी डिसाइड करना है। यानी मैंने अगर 15 मई को प्रॉस्पेक्टस इशू किया, याद रखिएगा कमीशन की अप्रूवल के बगैर प्रॉस्पेक्टस इशू नहीं होगा। कमीशन की अप्रूवल के अगले ही दिन प्रॉस्पेक्टस इशू हो सकता है। जब प्रॉस्पेक्टस इशू उसके बाद कम से कम 7 दिन इन्वेस्टर्स को देने हैं प्रॉस्पेक्टस पढ़ने के लिए। यानी जो सब्सक्रिप्शन की कलेक्शन करनी है ना, वो प्रॉस्पेक्टस इशू होने के 7 दिन बाद और 30 दिन पहले करनी है।
जो पब्लिक सब्सक्रिप्शन शुरू करनी है ना, स्टार्ट पब्लिक सब्सक्रिप्शन, ये पब्लिक सब्सक्रिप्शन क्या होती है? पब्लिक सब्सक्रिप्शन का मतलब है जनरल पब्लिक से शेयर्स के पैसे इकट्ठे करना। ये पैसे इकट्ठे कब करने हैं? ये प्रॉस्पेक्टस इश्यू या पब्लिश होने के अगले दिन से नहीं करने। क्यों? कहीं ऐसा ना जल्दी जल्दी में भागम भाग में कुछ इन्वेस्टर प्रॉस्पेक्टस पढ़े बगैर ही इन्वेस्टमेंट कर दें, शेयर्स के लिए अप्लाई कर दें। तो हमने पब्लिक सब्सक्रिप्शन यानी जो लोगों ने सब्सक्राइब करना है फॉर शेयर्स, उसके अगेंस्ट में पैसे जमा करवाएंगे वो हमारे बैंक अकाउंट्स में, वो कब से स्टार्ट होना चाहिए? वो प्रॉस्पेक्टस इशू होने के, प्रॉस्पेक्टस पब्लिश होने के सात दिन के बाद और तीस दिन से पहले पहले होना चाहिए। यानी अगर मैंने पंद्रह मई को प्रॉस्पेक्टस इशू किया तो पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, इक्कीस, सात दिन से पहले इक्कीस मई तक मैं अब सब्सक्रिप्शन स्टार्ट नहीं कर सकता। मुझे इक्कीस मई के बाद, इक्कीस मई से लेके तीस दिन, यानी पंद्रह मई है तो फिर यह क्या होगा, चौदह मई, जून, चौदह जून तक, बल्कि मई का महीना इकतीस का होता है, तेरह जून तक, तेरह या चौदह कुछ भी लिख दें ठीक है चलेगा। यानी तकरीबन सात दिन के बाद अब मैं जो सब्सक्रिप्शन स्टार्ट करूंगा ना, पंद्रह मई को प्रॉस्पेक्टस इशू किया, सात दिन दिए रीडिंग के लिए, सात दिन से पहले कलेक्शन नहीं करनी, सब्सक्रिप्शन नहीं स्टार्ट करनी। सात दिन के बाद यानी इक्कीस मई से तीस दिन से पहले पहले तेरह जून तक मैं सब्सक्रिप्शन स्टार्ट कब करूंगा? इक्कीस से तेरह जून के दरमियान। नॉर्मली प्रैक्टिस क्या होती है? नॉर्मली कंपनी ये करती है इक्कीस से तेरह जून डिसाइड करके ना ये पूरा महीना कलेक्शन नहीं करते रहते। वो कहते हैं sir collection public subscription start होगी पच्चीस और छब्बीस मई, दो दिन। याद रखें सब्सक्रिप्शन है दो, ये प्रैक्टिकल पॉइंट बता रहा हूं आपको, किताब में नहीं लिखा हुआ। सब्सक्रिप्शन होगी सिर्फ दो दिन, लेकिन वो दो दिन कौन से होंगे? वो सात दिन के बाद और तीस दिन से पहले पहले होंगे। ये पॉइंट जहन में रखिएगा, ठीक है। और ये सारा सीक्वेंस भी आपने जहन में रखना है। एग्जाम में जब क्वेश्चन पूछेगा, कभी वो सिक्स पॉइंट में से पूछ सकता है, कभी सिक्स में से, फोर में से, थ्री में से, इनमें डेज यूज होते हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि आप डेज को मिक्स कर दें, कंफ्यूज कर दें।
ये सफिशिएंट कॉपी भी अवेलेबल करनी है डेट ऑफ पब्लिकेशन से लेके कब तक? क्लोजिंग ऑफ सब्सक्रिप्शन तक, यानी जब तक आपकी सब्सक्रिप्शन क्लोज नहीं हो जाती। यानी जो मैंने अभी आपको दो दिन बताए, कौन से दो दिन बताए थे? चार और पांच मई, चार और पांच मई फर्ज कीजिए, नहीं चार और पांच जून, चा, तो चार जून को सब्सक्रिप्शन स्टार्ट हो रही है और पांच जून को सब्सक्रिप्शन क्लोज हो रही है। ठीक, तो मैंने जो ये कॉपीज अवेलेबल करनी है कब से कब तक करनी है? डेट ऑफ पब्लिकेशन से लेके क्लोजिंग ऑफ सब्सक्रिप्शन तक। ये सब्सक्रिप्शन क्लोजिंग सब्सक्रिप्शन में रखिएगा। स्टार्ट ऑफ पब्लिक सब्सक्रिप्शन का मतलब क्या है? लोगों से पैसे कब वसूल करने शुरू करने हैं। क्लोजिंग ऑफ सब्सक्रिप्शन का मतलब क्या है? कब तक वसूल करने हैं, उसके बाद वसूल नहीं करेंगे, डेडलाइन क्या है। जैसे अगर कॉलेज वाले ये कहें कि आप प्रॉस्पेक्टस दस तारीख से लेके बारह तारीख तक जमा करवा सकते हैं, तो उसका मतलब है सब्सक्रिप्शन स्टार्ट हुई दस तारीख को और क्लोज कब हुई? बारह को। ठीक है, और ये आप सब्सक्रिप्शन कलेक्शन का पीरियड चाहे जितना मर्जी रख लें, दो दिन या तीन दिन, लेकिन ये होना कब चाहिए? पब्लिकेशन के सात दिन के बाद और तीस दिन से पहले। जी, और इसके बाद एंड पे कह रहा है, हाँ कुछ रिस्ट्रिक्शन एडवर्टीजमेंट के लिए। क्या क्या एक कंपनी एडवर्टीजमेंट कर सकती है? भाईजान हमने अपने शेयर्स जो है ना इशू कर रहे हैं, आप आके हमारे कंपनी में इन्वेस्टमेंट करें, बिल्कुल कर सकती है, लेकिन कब करेगी? प्रॉस्पेक्टस इशू करने के बाद। ये ना प्रॉस्पेक्टस अब इशू नहीं किया, एडवर्टीजमेंट पहले इशू कर दें, ऐसे नहीं करना। एडवर्टीजमेंट तब भी इशू की जाएगी जब प्रॉस्पेक्टस इशूड होगा, फिर कंपनी लोगों में मशहूरी करेगी अपनी और बताएगी एडवर्टीजमेंट में कि प्रॉस्पेक्टस कहां पे अवेलेबल है। और प्रॉस्पेक्टस में जो एक दफा टर्म्स लिख लें उनको वेरी नहीं किया जाएगा। ऐसे ना हो प्रॉस्पेक्टस में डायरेक्टर लिख ले हम तो सर अल्लाह वास्ते काम करते हैं, कंपनी से कोई तनख्वाह तो नहीं लेते, और जब प्रॉस्पेक्टस इशू कर दिया उसके बाद इस टर्म को वेरी करके अपनी सैलरी पर मंथ दस लाख रख ले। प्रॉस्पेक्टस में जो टर्म्स लिखे गए हैं वो बाद में वेरी नहीं होंगी जब तक कमीशन से अप्रूवल ना ले ली जाए। तो ये हमारा कंसेप्ट था, प्रोसीजर था फॉर इशुएंस ऑफ प्रॉस्पेक्टस। थोड़ा सा लेंथी है, लेकिन चूंकि स्टेप बाय स्टेप काम चलता है, समझना आसान है। हाँ, इसमें सिर्फ डेज में कंफ्यूजन होती है स्टूडेंट्स को कुछ, तो आप दो तीन दफा पढ़ेंगे फिर आपको डेज पक्के होंगे कि सबसे पहले क्या होना है। हमने रिज-, अ, कमीशन के पास इक्कीस दिन पहले प्रपोज डेट ऑफ पब्लिकेशन से कमीशन के पास आना है, फिर कमीशन अप्रूवल देगा, हमने पब्लिश करना है सिक्सटी डेज के अंदर अंदर, फिर उसके बाद पब्लिश करने के बाद सब्सक्रिप्शन कब स्टार्ट करनी है, सात दिन के बाद, तीस दिन से पहले। और सब्सक्रिप्शन ओपन और क्लोज कितने अरसे के लिए हो सकते हैं, वो दो तीन दिन होते हैं, वो कंपनी की अपनी मर्जी है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। आज के लेक्चर के बाद पास्ट पेपर के जो क्वेश्चन है वो ज़रूर अटेम्प्ट कीजिएगा। यहाँ पे आज का लेक्चर ख़त्म करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।